Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel Crack Competitions. आज हम बात करने वाले हैं ASC centre south and north में जो वैकेंसी थी चार सौ अट्ठावन पदों पर ये जो वैकेंसी थी जिसके लिए आपको ऑफलाइन आवेदन करना था। तो आज हम इस वैकेंसी के बारे में इसका डिटेल में अप्लाई प्रोसेस जानने वाले हैं, जिससे कि आप कैंडिडेट्स को कोई भी कन्फ्यूज़न वगैरह ना हो आपको इसका अप्लाई करते वक्त। और आपकी इस वीडियो में हर एक डाउट मैं आपके क्लियर करने वाला हूं। तो आपको क्या करना है, वीडियो को कंप्लीट देखें विदाउट स्किपिंग, सारी इन्फॉर्मेशन एंड आपकी क्लियर होने वाली हैं। एंड अभी तक भी किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें हमारे चैनल, आपको स्पोर्ट्स रिलेटेड आने वाले अपडेट भी आपको इसी चैनल पे टाइम टू टाइम मिलेंगे। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाएं लेटेस्ट अपडेट्स पाने के लिए। एंड इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की आपको पीडीएफ नहीं मिली तो आपको क्या करना है, whatsapp group पर या फिर टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो सकते हो, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आपको इसकी एप्लीकेशन फॉर्म की पीडीएफ मिल जाएगी, तो आप इजीली फिल कर सकते हो। मैं दिखा देता हूँ आपकी ये वेरियस पोस्ट पर वैकेंसी है और आपको इसको ऑफलाइन फिल करना है। स्टार्ट डेट मैं बता देता हूँ पच्चीस जून से इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं, अभी तक किसी को नहीं पता। और लास्ट डेट की हम बात करें तो पंद्रह जुलाई, तो आपको कम समय मिला है, काफ़ी कम समय है, तो आप जल्द से जल्द आवेदन दे सकते हो। और ये वैकेंसी आपको इस तरीके से देखने वाली है, कुक की, mts की, टिन स्मिथ की, बार बार की, cam guard, M T S messenger, various post पर ये आपको वैकेंसी है। जितने भी दसवीं बारहवीं पास कैंडिडेट हैं तो सभी इसके लिए आवेदन दे सकते हैं। और जैसा कि ये दो सौ उनचास और दो सौ आठ और दो सौ नौ, तो चार सौ अट्ठावन पदों पर आपको ये वैकेंसी देखने को मिलेगी। और ना हम बात करते हैं आपको बाकी सारी चीज़ें तो आपको सारी क्लियर होंगी। आप आपको मेन चीज़ आपको बताते हैं कि किस तरीके से आपको फिल करना है। आपको ये जो है एनवलप में ज़्यादातर जो कैंडिडेट्स होते हैं ना, ऑलमोस्ट एनवलप के लिए कंफ्यूज होता है, बाकी फॉर्म तो आप इजीली फिल ही कर लेते हो, बेसिक डिटेल्स होती है। तो मैं आपकी फॉर्म ये एनवलप से रिलेटेड सारे डाउट आपके क्लियर करने वाला हूँ। एज अ नोटिफिकेशंस में मेंशन है आपको दो एनवलप लगने वाले हैं, ठीक है, जिसमें आपका एक एनवलप होगा जिसमें आप सारी चीज़ जिसमें भर के भेजोगे वो आपका मेन एनवलप होगा, और एक एनवलप होगा जिसमें आप सेल्फ एड्रेस्ड एनवलप होगा जिसमें आपका एडमिट कार्ड घर पे आएगा। लेकिन जो तरीका मैं बता रहा हूँ आपको, ये मेन एनवलप का तरीका बता रहा हूँ। एक मेन एनवलप होगा जिसमें आपको साइज़ भी बताया गया, फोर सही चार सही तीन बटा चार इंच की इसकी लंबाई होनी चाहिए और चौड़ाई में आपका ये ग्यारह इंच की इसकी ऐसी लंबाई होनी चाहिए। तो आप अपना इतना एनवलप ले लेना जिससे कि आप सारे डॉक्यूमेंट्स उसमें सेंड कर सको। और आपको क्या करना है, सबसे ऊपर इसमें कहा गया है कि application for the post of, मैं आपको अभी एग्जांपल भी दिखाऊंगा आपको एक एडमिट कार्ड, तो वो आपको एक एनवलप भी दिखाऊंगा, इस तरीके से फिल करना है। Application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो तो आपको यहाँ पे फिल कर देना है। और साथ ही साथ सबसे मेन चीज़ है परसेंटेज आपकी आपको डालनी है। जितने भी आप 10th पास कैंडिडेट हो, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, पहले आपको क्या करना है, जितने भी जिनकी भी टेंथ में पचास परसेंट से कम है तो वो क्या रेड इंक से लिखेंगे अपनी परसेंटेज पचास परसेंट। जितनी भी आपकी परसेंटेज है पचास परसेंट से कम है तो आपको क्या करना है, रेड पेन से लिखना है। अगर आपकी इक्यावन से साठ के बीच परसेंटेज है तो आपको ब्लू पेन से लिखनी है जितनी भी आपकी परसेंटेज है। ओके, आपको मेन एनवेलप की बता रहा हूँ मैं, ठीक है। ओके, ना जिसकी भी सिक्सटी वन परसेंट से ज़्यादा है तो वो ब्लैक पेन से लिखेगा कि मेरी अस्सी परसेंट है, मेरी नब्बे परसेंट है, तो आपकी एडमिट कार्ड पे लिखना है। उसके बाद जितनी परसेंटेज है वो अपनी साइन कर देना है। नाउ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, आपको सीधा चलते हैं हम अपने एनवलप को ले, ले एनवलप पे, जो मेन एनवलप और सेल्फ अटैच एनवलप पर। इस तरीके से आपका ये मेन एनवलप दिखने वाला है। जैसे मैंने आपको साइज़ भी बता दिया है, आपको करना है इसके ऊपर फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे ऊपर आपको इस तरीके से लिख लेना है application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, और उसकी कैटेगरी भी डाल देना जो भी कैंडिडेट है उस कैटेगरी से बिलोंग करता है। टू डाल के आपको जहाँ भी एड्रेस आपको भेजना है, ASC banglore में, साउथ में, नॉर्थ में, आपको उसका डिटेल एड्रेस, आपको अपना नाम, अपने फादर्स का नाम, अपने घर का डिटेल एड्रेस, ये फ़ोन नंबर, ये आप कर लोगे। ना जो मेन चीज़ है बताने वाली जो कि थी टेंथ की परसेंटेज। आप टेंथ के बेस पे अप्लाई कर रहे हो तो आपकी जो टेंथ की जो परसेंटेज है, जितने मैंने बताया आपको, अगर आपकी पचास परसेंट से कम है तो आपको क्या करना है, रेड पेन से लिखना है अपनी परसेंटेज, एंड इक्यावन से साठ परसेंट के बीच है जिसकी, वो आपको क्या करना है ब्लू पेन से आपको यहाँ पे मेंशन करनी है अपनी परसेंटेज, और जिसकी भी सिक्सटी वन या सिक्सटी से ज़्यादा परसेंटेज है उसको अपनी ब्लैक पेन से परसेंटेज लिखनी है। ये मेन एनवलप पे ही लिखना है, और साथ ही साथ आपको अपने खुद के सिग्नेचर वगैरह भी कर देना और अपनी तारीख भी डाल देना जिस दिन सिग्नेचर करके आप भेज रहे हो। ओके, ये तो था मेन एनवलप की बारी जिसको आपको सेंड करना है, सब कुछ इसी के अंदर आएगा। ना हम बात करते हैं अपने सेल्फ अड्रेस्ड एनवलप पर। सेल्फ अड्रेस्ड एनवलप आपको इस तरीके से दिखने वाला है। आपको इसमें जो है आपका कॉल लेटर आने वाला है आपका एग्जामिनेशन से रिलेटेड। तो आपको इसमें क्या करना है, पहले पच्चीस रुपये का स्टैंप लगा लेना है। पच्चीस रुपये का स्टैंप आपको मिल जाएगा कहाँ पे, पोस्ट ऑफिस पे। आपको पाँच पाँच रुपये के पाँच स्टैंप लगा लेने हैं, या फिर दस दस के दो, या फिर एक पाँच का। तो आप इजीली आप इस पर स्टैंप लगा सकते हो, पोस्ट ऑफिस में आपको मिल जाएगा। तो ये लगाना मत भूलना, पोस्ट ये नोटिफिकेशन में मेंशन है। इसमें टू डाल के अपने घर का डिटेल एड्रेस, अपना नाम डालोगे, अपने फादर्स का नाम, अपने घर का डिटेल एड्रेस, लैंडमार्क और अपने दो एक्टिव मोबाइल नंबर, जिससे कि आपको एडमिट कार्ड जब भी आए तो आपको कोई भी समस्या परेशानी ना आए। तो ये दोनों चीज़ आप आशा करता हूँ सभी की क्लियर हो चुकी होंगी एनवलप से रिलेटेड। ना सीधा चलते हैं हम अपने एप्लीकेशन फॉर्म की तरफ, किस तरीके से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। नाउ हम बात करते हैं जो भी आपका ये एनवलप से रिलेटेड आपका सारे डाउट क्लियर हो चुके होंगे। अब आपको दिक्कत होगी डॉक्यूमेंट कौन कौन से लगाने हैं। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में जितने भी आपने टेंथ ट्वेल्थ एंड ग्रेजुएशन कर रखी है उसकी फोटोकॉपी आपको लगानी है। बर्थ सर्टिफिकेट है तो लगा सकते हो, बाकी डोमेस्टिक सर्टिफिकेट, आप डोमिसाइल सर्टिफिकेट होता है इसका मतलब, तो आप डोमिसाइल है तो लगा सकते हो। नेक्स्ट हम बात करते हैं अपने परमानेंट रेजिडेंट सर्टिफिकेट। इसमें आपका जो आधार कार्ड लगाना बहुत मेंशन ज़रूरी है। अपनी दो रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटो फोटोग्राफ ज़रूर लगाएँ, और डिस्चार्ज सर्टिफिकेट अपना ये एक्स सर्विस मैन वालों के लिए है। तो मेन मेन आपको मैं डॉक्यूमेंट बता देता हूँ, ये जो चीज़ है वो मत लगाना भूलना। ये दो फोटोग्राफ्स आपको लगानी है एप्लीकेशन फॉर्म पे भी और एडमिट कार्ड पे भी, और एक आधी फोटो एक्स्ट्रा डाल देना साइन करके। मैं आपको बताने वाला हूँ किस तरीके से। ना जैसे कि ये डॉक्यूमेंट्स थे, आपको आधार कार्ड डालना है, अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मेंटेन इंपॉर्टेंट है, और साथ ही साथ अपना कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप हो तो आप ज़रूर अप्लाई करें। तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप लगाओगे ना, सभी के नीचे आपको क्या करना है, सभी के नीचे साइन कर देना। जितने भी डॉक्यूमेंट्स आप लगाने वाले हो, सेल्फ अटेस्ट का मतलब यही होता है, सभी डॉक्यूमेंट्स के नीचे साइन कर देना। ना हम चलते हैं सीधा फॉर्म पे।
एंड जितने भी कैंडिडेट्स आप हमारी वीडियो को देख रहे हो, आप आपको करना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे रिलेटेड हम आपको आने वाले पोस्ट में आपको इससे related exam pattern, syllabus, admit card, आपकी हर एक चीज़ आपको इस चैनल के माध्यम से समय समय पर बताई जाएगी। तो चैनल से कनेक्ट रहें। इस तरीके से फॉर्म की पीडीएफ आपको देखने को मिलेगी, प्रिंट आउट निकलवा लेना और नहीं मिली हो तो व्हाट्सएप पर मैसेज करने लेना, आपको मिल जाएगी। इस तरीके से आपको first of all main main चीज़ आपको बता देता हूँ। फोटोग्राफ आपको पेस्ट कर लेनी है फेविकॉल लगा के, और आपके क्रॉस सिग्नेचर, आपके आधे साइन आपके फोटोग्राफ फोटोग्राफ पे आने चाहिए और हाफ साइन आपके फॉर्म पे आने चाहिए। ये सारी चीज़ आपको कर लेनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, आपकी फोटो हो चुकी है सेल्फ अटेस्टेड। आपको जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करो तो कोई mts के लिए अप्लाई कर रहा है तो mts cook के लिए अप्लाई कर रहा है तो जो भी है डाल देना। आपको नीट एंड क्लीन फिल करना है ब्लू पेन से, बिल्कुल कैपिटल लेटर्स में अच्छे तरीके से फिल करना है विदाउट एनी मिस्टेक। आपको अपना नेम डाल देना है, जितनी भी बेसिक डिटेल है आप फिल कर ही लोगे। मैं आपको मेन मेन चीज़ बता देता हूँ। आपको Aadhaar number, father's name, date of birth, आपको ये दसवीं के सर्टिफिकेट पर वो डाल देनी है और इसका भी कॉरस्पॉन्डेंस एड्रेस सेम है, सेम लिखे, अलग अलग है अलग अलग लिख सकता है। हम बात करते हैं अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशंस के बारे में, तो आपके जो भी है अपने दसवीं बारहवीं हायर क्वालिफिकेशंस जो भी कर रखे है वो आप यहाँ पे मेंशन कर देना। हम बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको दो सेक्शन दिए हैं, तो आप इसमें ऐसे फिल कर सकते हो, टेंथ एंड ट्वेल्थ करके आपने कौन से स्कूल से करा और उसका स्कूल का नाम डाल सकते हो और कौन से बोर्ड से करा, C B S E board से करा, कितने परसेंटेज मार्क थे, साठ परसेंट। आप तो अच्छे तरीके से इसको फिल कर लेना है। मैं आपको बेसिक बेसिक चीज़ें नहीं बताने वाला हूँ, आपको मेन मेन चीज़ में बताने वाला हूँ। जो भी जेंडर है वो डाल देना, कैटेगरी पर टिक करके आपको इस पर फिल कर देना है। एक्स सर्विसमैन हो येस कर देना, अदरवाइज़ नो कर देना। ओके, आपके पास अगर फिजिकल हैंडीकैप हो तो आपको ये फिल करना है, अदरवाइज़ नहीं करना फिल वगैरह कुछ। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में नाम दर्ज करा रखा है, येस करना, अदरवाइज़ नो कर देना। सेंट्रल गवर्नमेंट बिलोंग करते हो, एम्प्लॉय हो नहीं तो मत करना, येस हो तो कर देना। ओके, ठीक है। आपको अब ये जो मेन चीज़ मैं आपको बताता हूँ, अठारहवें नंबर पे यह है कि आपको कौन से स्टेट में आपको जो भी है आपको ये पोस्टेड होने चाहिए। जब भी आप सिलेक्ट वगैरह हो गए तो आपको कौन से शहर या राज्य में आपको चाहिए लोकेशन, तो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हो। एक दो तीन आपका अनुसार जो भी है आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। डिक्लेरेशन में आपको जिस दिन भी अप्लाई करोगे या फिर जिस दिन भी पोस्ट करोगे उस दिन की डेट डाल देना, जिस भी स्टेट से उस दिन का प्लेस अपने सिग्नेचर अपने फिल कर देना अच्छे तरीके से। और जितनी भी आप फोटोकॉपी या फिर डॉक्यूमेंट्स आप लगा रहे हो, नंबर सात है आठ है, कितनी फोटोकॉपी लगा रहे हो उसकी संख्या आपको लगा देनी है। मैं फिर बता देता हूँ, दो सेल्फ अटेस्ट फोटोग्राफ्स लगा देना और वन सेल्फ अटेस्ट एनवलप मैंने आपको दिखाई दिया, और सेल्फ अटेस्ट कॉपीज़ और एडमिट कार्ड ये डुप्लीकेट मैं आपको दिखाने वाला हूँ। जितने भी ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट्स हैं इसको फिल कर सकते हैं, ये आपको मिल जाएगी पूरी पी डी एफ मैं आपको व्हाट्सएप पे दे दूँगा, आप वहाँ से ले सकते हो। ये ओबीसी के कैंडिडेट्स का ये डिक्लेरेशन है, आप जितने भी ओबीसी कैंडिडेट्स हैं इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। ना कि जो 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 मेन है एडमिट कार्ड से रिलेटेड, दो आपको दो फोटोकॉपी आपको इसके निकलवानी पड़ेगी और ये एडमिट कार्ड आपको आपकी इसकी प्रिंट आउट निकलवाना है। और ये जो है आपको इसमें कुछ नहीं, जो भी मेन मेन चीज़ें हैं वो फिल करनी है, जिसमें लिखा हुआ है not to be filled by candidate, इसे बिल्कुल भी मत फिल करना। और आपको अपनी फोटोग्राफ लगा देनी है, क्रॉस सिग्नेचर कर देना है सेल्फ अटेस्ट करके। ओके, यहाँ पे भी आपको दो तरीके से इस तरीके से सेम एज it is दिखाया जा रहा होगा, क्रॉस सिग्नेचर कर देना है। ओके, ना हम बात करते हैं जैसे कि Name of the candidate and father's name, date of birth और एग्ज़ाम सेंटर वगैरह तो ये आपको फिल नहीं करना, जो भी कैटेगरी है टिक करके आपको मेंशन कर देनी है। बस ये आपका इतना ही काम था। जो भी फालतू की चीज़ हो फिल मत करना, बाकी उन्हीं का काम है, आपको अपनी अपनी जो भी चीज़ें है वो आपको कर देनी है। ऐसे ही सेम टू सेम ये एडमिट कार्ड वो भी एज इट इज़ है, वहाँ पे भी आपको साइन कर देने हैं। ये आज आपका हो चुका है प्रोसेस कंप्लीट आपको, ठीक है। और आपको या फिर इसका जो मेन जो मैंने एनवलप दिखाया था आपको स्पीड पोस्ट कर देना या फिर रजिस्टर्ड पोस्ट कर देना, ये आपकी काम है। और ये पोस्ट करने के बाद आपको करना है वेट करना है इसका एडमिट कार्ड से रिलेटेड। हमारे चैनल आपको जब भी एडमिट कार्ड आएंगे इसके तो आपको समय समय पर सूचित किया जाएगा। एग्जाम पैटर्न आपके हर चीज़ आपके डाउट क्लियर कर जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले अभी तक भी किसी ने नहीं किया, और वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि सबसे ज़्यादा पोस्ट निकले इसमें चार सौ अट्ठावन, तो सभी कैंडिडेट इसके लिए फिल कर सकें। काफ़ी कैंडिडेट्स को पता भी नहीं है, तो आप ज़रूर फिल करें। Thanks for watching this video.